राम राम किसान भाइयों, मैं नितिन फिर से हाजिर हूं आपके अपने चैनल FertiliZer ExperT में। किसान भाइयों, आज हम बात करने वाले हैं कैल्शियम नाइट्रेट के बारे में कि कैल्शियम नाइट्रेट के क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान हैं, इसकी कितनी डोज लेनी है, इसे किस तरीके से उपयोग में लाना है, सब कुछ मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। और किसके साथ इस, आप इसे मिक्स कर सकते हैं और किसके साथ आप इसे मिक्स नहीं कर सकते, क्योंकि किसान भाइयों को सबसे बड़ी उलझन ये है कि कैल्शियम नाइट्रेट को हम किसके साथ डालें और किसके साथ ना डालें। सब कुछ इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। इस वीडियो को देखने के बाद आपको किसी दुकानदार से, किसी वीडियो को या किसी किसान से पूछने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी डिटेल से देने वाला हूं। यदि अभी तक आपने अपने परिवार FertiliZer ExperT को ज्वाइन नहीं किया है तो आप अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि हमारा परिवार बहुत जल्द बड़ा हो सके और एक अच्छा मुकाम हासिल कर सके। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कैल्शियम नाइट्रेट के अंदर क्या-क्या डला हुआ होता है। तो इसके अंदर किसान भाइयों कैल्शियम की मात्रा 18.5% होती है, nitrogen की मात्रा इसके अंदर 15.5% होती है। कैल्शियम नाइट्रेट जो खाद है ये सभी फसलों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसमें किसान भाइयों nitrogen होती है, ये नाइट्रेट रूप में दी गई होती है, जिसकी वजह से यह पौधे को बहुत जल्द मिलनी शुरू हो जाती है। क्योंकि nitrogen, nitrogen जो आप डालते हैं, जैसे मान लीजिए यूरिया आप खेत के अंदर डाल रहे हैं तो यूरिया पहले 2 से 3 रूपों में टूटता है, उसके बाद हमारी फसल को मिलना शुरू होता है। जबकि जो कैल्शियम नाइट्रेट के अंदर nitrogen होती है ये नाइट्रेट फॉर्म में होती है, ये तुरंत आपके पौधे को मिलना शुरू हो जाती है, जिससे जो आपका पौधा होता है वह बहुत तेज़ी के साथ ग्रोथ करना शुरू कर देता है। अब बात कर लेते हैं इसके फ़ायदे के बारे में कि कैल्शियम नाइट्रेट के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। तो इसे मैंने लगभग दस, दस मतलब दस रूप में मैं आपको बताने वाला हूँ। 10 मैंने ऐसी हेडिंग बनाई है जिसमें आपको पता चलेगा कि 10 क्या-क्या फ़ायदे इससे आपको देखने को मिलेंगे। तो पहला है, ये क्लोरोफिल की मात्रा को बढ़ा देता है। दूसरा, पौधे को ताकत प्रदान करने में मदद करता है। तीसरा, फलों और फूलों के आकार को ये बढ़ाता है। आपकी जो फसल होगी वह हमेशा एक समान रहेगी। ऐसा नहीं है कि, कि यदि मान लीजिए गन्ने की फसल में आपने इसका उपयोग किया कि कुछ गन्ने पतले कुछ गन्ने मोटे, ये एक समान रूप से आपकी फसल को लेकर के चलता है। फसल को किसान भाई लगातार चमक बना करके, मतलब फसल में चमक बना करके रखता है। फसलों की उपज को भी किसान भाइयों बढ़ाने में ये बहुत ज़्यादा मदद करता है। हमारी जो फसल होती है इसकी गुणवत्ता को ये बहुत ज़्यादा सुधार देता है। और इसका जो अगला हमारा बेनिफिट है वो ये है कि कैल्शियम नाइट्रेट पानी में पूर्णतः घुलनशील है, यानी कि इसे यदि आप पानी के अंदर डालते हैं ये बहुत जल्दी पानी के अंदर मिल जाता है। इसके साथ साथ हमारे जो पौधे होते हैं, हमारी जो फसलें होती हैं, इन्हें ये लगातार हरा भरा बना करके रखता है। मान लीजिए गन्ने में यूज किया तो गन्ने की मोटाई को बढ़ाने में मदद करेगा, फलों फूलों के आकार को बड़ा करने में मदद करेगा और हमारी जितनी भी फसलें होंगी सबके ऊपर एक चमक बनी रहेगी, उनका आकार बहुत सुंदर लगेगा और उनकी जो पैदावार क्षमता होगी उसे ये कम से कम 10 से लेकर 15% तक बढ़ा देता है। तो इसका उपयोग आप 100% अपनी फसलों के अंदर कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं किन किन फसलों में आप इसे दे सकते हैं? तो किसान भाई गन्ने की फसल में आप इसे दे सकते हैं, धान की फसल में दे सकते हैं, गन और गेहूं की फसल में दे सकते हैं, कपास में आप इसे दे सकते हैं, टमाटर में इसे दे सकते हैं, मटर में आप इसे दे सकते हैं, आलू की फसल में आप इसे दे सकते हैं और भी जितनी हमारी हरी वर्गीय सब्जी होती हैं या कंद वर्गीय जो हमारी फसलें होती हैं उनमें आप इसका उपयोग कर सकते हैं। कंद वर्गीय फसलें जैसे मान लीजिए आलू की फसल है तो आलू में यदि आप इसे डालते हैं तो किसान भाइयों आलू का जो साइज होगा वो पूरे खेत का साइज लगभग एक समान होकर के चलेगा, जिससे जो आपकी पैदावार होगी यह काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी। अब बात कर लेते हैं इसका उपयोग हमें कब करना है, मतलब कब इसे आपको दे सकते हैं और किस किस रूप में आप इसे दे सकते हैं। तो किसान भाई मान लीजिए आपकी एक फसल 150 दिन के आसपास की होती है, तो 150 दिन की यदि आपकी फसल है तो आपको शुरू के 50 दिन इसका उपयोग नहीं करना है, जो हमारे लास्ट के 50 दिन है उनमें भी इसका उपयोग नहीं करना है, जो हमारे बीच के 50 दिन बचते हैं यानी कि इक्यावन दिन से लेकर के 100 दिन के बीच की जो हमारी दिन बचते हैं इसके अंदर यदि आप इसका उपयोग करते हैं तो ये आपकी फसल को बहुत अच्छी गुणवत्ता और बहुत अच्छा सुधार ये आपको दे सकता है और आपकी पैदावार को ये बढ़ा सकता है। मान लीजिए गन्ने की फसल है तो गन्ने की फसल में किसान भाई जब आपके खेत के अंदर गन्ना पड़ना शुरू हो जाता है उस समय पर आप इसे डाल सकते हैं। अब बात करते हैं किसान भाइयों इसकी डोज की कि आपको इसकी डोज कितनी लेनी है और इसके साथ साथ आप इसे किस किस रूप में दे सकते हैं। तो किसान भाइयों आप इसे नीचे खाद के रूप में भी दे सकते हैं। मान लीजिए जड़ों के पास में यदि आप इसे देना चाहते हैं तो इसकी जो डोज किसान भाइयों रहेगी वो लगभग 10 किलो से लेकर के 18 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से रहती है। अब ये डोज में 10 से 18 का यानी कि 8 किलोग्राम का अंतर आ गया है, तो ये अंतर क्यों है? मान लीजिए आपकी गन्ने की फसल है तो आपको लगभग 17 से लेकर 18 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से इसे देना होगा। मान लीजिए आपकी आलू की फसल है तो उसमें आप इसे 8 से लेकर 10 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से दे सकते हैं। सभी फसलों में इसकी मात्रा जो है ऊपर नीचे आपको करनी पड़ेगी। जो फसल आपकी बड़ी है या लंबी फसल है उसमें आप इसकी मात्रा बढ़ा सकते हैं और जो फसल आपकी छोटी है उसमें आप इसकी मात्रा थोड़ी कम कर सकते हैं। यदि आपकी समझ में नहीं आता है कि किस फसल में कितनी मात्रा लेनी है तो आप कमेंट कीजिए, मैं तुरंत आपको बताऊंगा कि आपको अपनी फसल के अंदर कितनी इसकी मात्रा लेनी है। किसान भाई इसे आप स्प्रे के रूप में भी दे सकते हैं। यदि स्प्रे के रूप में देने की बात करूं तो लगभग 400 से लेकर 500 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आप इसका स्प्रे कर सकते हैं। यदि अब बात की जाए ड्रिंचिंग की तो कुछ किसान भाई ड्रिंचिंग की मदद से भी कैल्शियम नाइट्रेट को देना पसंद करते हैं, तो इसमें आपको लगभग 3 से लेकर 4 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आप इसे ड्रिंचिंग विधि से भी चला सकते हैं, इसका उपयोग आप कर सकते हैं। लेकिन यदि इसके सबसे अच्छे तरीके की मैं बात बात करूं तो आप यदि इसे जड़ों के पास में देते हैं तो वो इसका एक सबसे अच्छा और सबसे सटीक तरीका है, क्योंकि जड़ों के पास में जब आप इसे डाल देते हैं तो ये बहुत अच्छे रिजल्ट किसान भाइयों आपको निकाल करके दे सकता है। मेरा फेवरेट जो तरीका है वो यही है कि आप इसे जड़ों के पास में दें। किसान भाइयों बात कर लेते हैं आप इसे किसके साथ मिक्स कर सकते हैं और किसके साथ मिक्स नहीं कर सकते। तो आपको एन पी के जीरो जीरो पचास के साथ इसे मिक्स नहीं करना है, अमोनियम सल्फेट के साथ इसे मिक्स नहीं करना है, सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ इसे मिक्स नहीं करना है, एसओपी फर्टिलाइजर के साथ मिक्स नहीं करना है, कॉपर सल्फेट के साथ आप इसे मिक्स नहीं करना है और पोटेशियम सल्फेट के साथ भी आप इसे मिक्स नहीं करना है। सिंगल सुपर फास्फेट जो आती है उसके साथ भी आपको इसे मिक्स नहीं करना है और ना ही आप इसे मैग्नीशियम सल्फेट के साथ मिक्स कर सकते हैं। यदि आप किसी और के साथ मिक्स करना चाहते हैं और आपकी समझ में नहीं आ रहा है तो आप मुझे कमेंट करें, मैं तुरंत आपको बताऊंगा कि आप किस किसके साथ इसे मिक्स कर सकते हैं और किसके साथ मिक्स नहीं कर सकते। अब मैं आपको बताता हूं किसके साथ आप इसे मिक्स कर सकते हैं। तो चिलेटेड माइक्रोन्यूट्रिएंट जो हमारे होते हैं उनके साथ आप इसे आसानी के साथ मिक्स कर लें, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। बोरोन के साथ आप इसे मिक्स कर सकते हैं, एंट्राकोल के साथ आप इसे मिक्स कर सकते हैं, पोटास के साथ आप इसे मिक्स कर कर सकते हैं, इफ्को की सागरिका के साथ मिक्स कर सकते हैं, बायोविटा के साथ मिक्स कर सकते हैं, ह्यूमिक एसिड के साथ आप इसे मिक्स कर कर सकते हैं, इमामैक्टिन बेंजोएट के साथ आप इसे मिक्स कर सकते हैं, जो हमारा ह्यूमिक एसिड आता है उसके साथ भी आप इसे मिक्स कर सकते हैं, जिब्रेलिक एसिड के साथ भी आप इसे मिक्स कर सकते हैं, जो मैनकोजेब आता है हमारा मैनकोजेब और कार्बनडाजिम, इनके साथ भी किसान भाइयों आप इसे मिक्स कर सकते हैं। लैमड़ा साइमला वो साइमलाथ्रिन आता है पाँच परसेंट इसी फॉर्म में, आप इसके साथ भी इसे मिक्स कर सकते हैं, यानी कि इनके साथ मिक्स कर सकते हैं और इनके साथ मिक्स नहीं कर सकते। यदि आपके समझ में नहीं आता तुरंत कमेंट करें, तुरंत जवाब मिलेगा कि आप किसके साथ इसे मिक्स करेंगे और किस साथ मिक्स नहीं करेंगे। बात कर लेते हैं अब इसकी कीमत की कि इसकी कीमत आप कितनी रख सकते हैं। तो किसान भाइयों, आपको लगभग ये मार्केट में बारह सौ से लेकर के तेरह सौ रुपये के आसपास इसका एक पैकेट जो आपका आता है बीस किलोग्राम का, वो आपको मिल जाता है। कुछ कंपनियों का ये पच्चीस किलोग्राम का भी आता है। तो इसका लगभग मैं एक एकड़ खेत की यदि मैं बात करूं तो लगभग एक हज़ार रुपये के आसपास का आपका खर्चा निकल करके आता है। तो इसका उपयोग आप अपनी फसल में कर सकते हैं और काफ़ी अच्छा उत्पादन आप अपनी फसल से किसान भाइयों निकाल सकते हैं। उम्मीद है मैं आपको एक सही और अच्छी जानकारी दे पाया हूँ। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए राम राम जी।